हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया है, बढ़िया ही रहना। और आज है सैटरडे और मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक की सर्विस करवाने। एक्चुअली जयपुर में 2 दिन से बारिश हो रही है ना, तो इस वजह से बाइक बहुत गंदी हो चुकी है। तो अपनी बाइक को वॉश भी करवा लेंगे, साथ साथ में उसमें सर्विसिंग भी करवा लेंगे। तो अपन जा रहे हैं अपनी सर्विस करवाने। और अब की बात जो सर्विस होने वाली है वो कुछ स्पेशल होने वाली है। स्पेशल इसलिए हो रही है क्योंकि अपना इंजन ऑयल अपन अपग्रेड करने वाले हैं। अपग्रेडेशन कौन सा होने वाला है? वो होने वाला है मोटुल। तो पहले मैं अपनी बाइक में डलवाता था यामा लूब, और अब की बार जो मैं अपनी बाइक में डलवा रहा हूँ वो डलवा रहा हूँ मोटुल 7100। तो आपको वहीं बताऊँगा कौन सा डल रहा है, कौन सा ग्रेड डल रहा है। और अब की बार सर्विस में अपना ऑयल फिल्टर और एयर फिल्टर भी चेंज करवा लूँगा, क्योंकि पिछली बार सर्विसिंग में मैंने एयर फिल्टर चेंज नहीं करवाया था, तो इस बार वो भी चेंज करवा लूँगा। और दादाजी कहाँ जा रहे उठते हुए? तो पिछली बार मैंने सर्विसिंग में एयर फिल्टर चेंज नहीं करवाया था, तो वो भी चेंज करवा लूँगा। और जो अपने सस्पेंशन ख़राब हुए थे पिछली वीडियो में आपको देखा होगा तो आपको पता होगा कैसे ख़राब हो गए थे, तो अपन उनको भी ठीक करवा लेंगे। तो पूरी जो बाइक की सर्विसिंग है वो आज कंप्लीट करवा लेंगे। और जो मैं पूरी पिछली सर्विसिंग करवाई है वो मैंने करवाई है यामा के सेंटर से। तो अब की बार जो मैं सर्विस करा रहा हूँ वो करवा रहा हूँ बाहर से, चेतन भाई के वर्कशॉप से। तो चलिए फटाफट वहाँ चलते हैं और आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या सर्विसिंग होने वाली है, क्या क्या खर्चा होने वाला बाइक में। तो A to Z service करा लेंगे बाइक कंप्लीट, क्योंकि बाइक बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है कीचड़ की वजह से, तो उसको वॉश करवाना भी ज़रूरी था। ये जो बाइक की सर्विस है वो मेरी 8th service है। तो देखते हैं कितना खर्चा आता है। और अब की बार मोटा खर्चा इसका सस्पेंशन का और इंजन ऑयल का होने वाला है, क्योंकि अराउंड 850 या 900 रुपये का इंजन ऑयल आने वाला है मोटुल का। तो वो भी आपको मैं बता दूंगा, उसके प्राइस वगैरह सब जो भी है सारी मैं आपको बता दूंगा कितना खर्चा आने वाला है। और आगे लग रहा है ट्रैफिक जाम, तो मैं ट्रैफिक को फिल्टर करके निकलता हूँ, फिर आपको बताता हूँ आगे। एक्चुअली बावटा में है ना यार, ये सड़क बहुत सकड़ी है, तो अक्सर जाम मिलता ही मिलता है यहाँ पे। लंबा तो नहीं होता लेकिन कभी कभी बहुत परेशान कर देता है।
तो अपनी बाइक की सर्विस हो गई है स्टार्ट। और सबसे पहले इसके अंदर से पुराना इंजन ऑयल था उसको निकाला, जो कि बहुत ही बेकार कंडीशन में था। और जो अब इसके अंदर डल रहा है वो डल रहा है नया इंजन ऑयल मोटुल का।
तो इंजन ऑयल डलने के साथ साथ में इसके एयर फिल्टर की भी क्लीनिंग चल रही है। तो पुराना एयर फिल्टर था उसको निकाल दिया और अंदर से पूरा क्लीन कर रहे हैं एयर की। और जो पुराना एयर फिल्टर था आप उसकी कंडीशन देख सकते हो, बहुत ही बेकार कंडीशन में था। तो अपन इसको चेंज करवा रहे हैं पूरा नया। और जो इसके अंदर इंजन ऑयल डला वो डला है मोटुल 7120 WI50। तो ये फुली सिंथेटिक इंजन ऑयल है और इसको मैं डलवा रहा हूँ। तो इसकी MRP आती है 915 रुपये, जो कि मेरे को पड़ा 850 रुपये का। और ये पूरा 1 लीटर का पैक है। तो अपनी बाइक के अंदर 800 ml डलता है, तो 800 ml डल चुका है और 200 ml इसमें के अंदर बाकी है अभी भी। एयर फिल्टर और इंजन ऑयल चेंज होने के बाद में अब अपना स्टार्ट हो गया है सस्पेंशन का काम। तो जो इसकी पुरानी ऑयल सील थी सबसे पहले उसको रिप्लेस करेंगे। और बिना फ्रंट टायर के देख लो आप, कुछ बाइक ऐसे दिखती है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ कैसे लग रही है अपनी बाइक। और जो पुराना इसका अंदर गंदा ऑयल था वो सारा निकाल दिया है और नया चेंज कर देंगे इसके अंदर। तो जो नया अपन शॉकर ऑयल डाल रहे हैं वो डल रहा है यामा का ही। तो इसके अंदर डलता है 450 ml।
Oil भी कमाए 450 ml
कम को नहीं है क्या?
है।
कम मेरा ज़्यादा लोग अभी बने। ऑयल फिल करने के बाद में इसके अंदर इसके स्प्रिंग और ऑयल सील है उनको भी वापस लगा रहे हैं। इसकी कैप वापस से लगा रहे हैं और पूरा पैक कर रहे हैं इसको। तो अब अपना शॉकर वापस बाइक में लगा दिया और अच्छे से टाइट कर दिया इसको। तो सस्पेंशन का काम अपना पूरा कंप्लीट हो चुका है और टायर वापस लगा रहे हैं इसके अंदर। अब इसके अंदर जो इसके ब्रेक पैड है उनको क्लीन करेंगे, तो उनकी क्लीनिंग करवाएंगे पूरी अच्छे से। तो जो ब्रेक पैड है वो ऑयल की वजह से ख़राब हो चुके हैं थोड़े, तो उनको सैंड पेपर से अच्छे से घिस देंगे ताकि इसके अंदर जो भी एब्जॉर्ब ऑयल है वो निकल जाए। साथ में इसकी जो डिस्क है उसको भी अच्छे से क्लीन करेंगे पेट्रोल और सैंड पेपर से। क्लीन होने के बाद में इसके अंदर वापस से ब्रेक पैड को लगा रहे हैं।
और सस्पेंशन का अपना पूरा काम कंप्लीट हो चुका है और अपनी बाइक जा रही है अब बाइक वॉश के लिए।
तो अभी हो रही है चैन क्लीन,
सबसे पहले इसके अंदर होगी चैन क्लीनिंग। अच्छे से इसकी पूरी चैन को क्लीन कर देंगे क्योंकि बहुत गंदी हो चुकी है चैन, उसको पूरा अच्छे से साफ़ हो जाएगी, वॉश हो जाएगी।
उसके बाद में बाइक वॉश होगी। हाँ, तो अपनी बाइक की सर्विस हो चुकी है कंप्लीट और पूरी बाइक एकदम वॉश हो गई है, अच्छे से सर्विस करवा ली मैंने। और इंजन ऑयल भी आपने देख लिया, मैंने अपग्रेड करवा लिया है अपने मोटुल से। तो जो सर्विस कॉस्ट मेरे को पड़ी है वो आपको सारी डिटेल यहाँ पे आ रही होगी। और मैं पूरा टोटल अपन को बिल पड़ा है 2200 रुपये का। तो इसमें इंजन ऑयल, इसका सस्पेंशन वर्क और बाइक वॉश वगैरह सारा कंप्लीट हो चुका है। तो 2200 रुपये मेरा खर्चा आया पूरी बाइक सर्विस में। तो ठीक है, इतना तो आता ही है बाइक सर्विस में, कुछ ज़्यादा नहीं है। तो जो मैंने बताया था मोटा खर्चा होने वाला था वो इसका इंजन ऑयल का था और सस्पेंशन वर्क का था। बाकी तो नॉर्मल बाइक सर्विस वगैरह थी तो उसमें कुछ ज़्यादा नहीं था। बाकी एयर फिल्टर और ऑयल फिल्टर चेंज हुए हैं और इसके जो 4 नट थे वो लूज हो गए थे तो वो भी मैंने चेंज करवा लिया और कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं था। और चैन ल्यूब मेरे पास था तो उसका मैं घर जाके कर लूँगा चैन ल्यूब। और ये बस पूरी बाइक की सर्विसिंग डिटेल थी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लीजिए अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो। और साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिलते रहे। और ऐसे और वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहे और आपको मिलता हूँ मैं नए नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।